बतादे थाना सिर्शागंद छेत्र में अग्याद चोरो रेकुजन पूर्व दो बंद पड़े मकान को अपना निशाना बना कर चोरी की तीसरी वारदात को अंजाम देकर इलावका थाना पुल्स पर लगाया सवाल या निशान मामरा थाना सिर्शागंद शेत्र हैवत्पुर रोड इस तित एक किराय के मकान का है जहां मलखान सी अपने परवाद के साथ रह रहा था वही शुक्रवार की दिर रातरी को मलखान की पथी अपने माय के गई तभी अग्यात चोरों ने मकान के बाहर लगे लोहे के जंगले की स्तरिया काट कर अंदर से बंद लोहे के दरवाजे की कुड़ी खोल कर मकान के अंदर प्रवेश कर मकान में रखे कई कीम की सामान को अपने साथ चुरा ले गए वही पीडित महिला को भड़ना की जानगारी उस वक्त हुई जब पड़ोसियों ने मकान की मैं गेट का दरवाज़ा सुबा खोला देखा ममता और इलाकप पुलिस को सुचना दीव वही पुलिस एवं मलखान की पत्नी ममता मौके पर पहुँच गई वही पुलिस एवं पड़ोसियों ने आसपास भोजबीन की तभी चोरी किये गए मकान से कुछ ही दूरी पर बने काफी समय से खंडर पड़े पसुच शाले की बिल्डिंग में चोरी किये गए बैग एवं कपड़े पुलिस को मौके से मिले वही पीडित मलखान सींग की पत्नी ने बताया मकान के एक दर्वाजे का बाहर से ताला लगा कर दूसरे केट अंदर से बंद कर सस्राल गई थी तब शुक्रवार की देर रात्री को मकान के बाहर बने लोहे के जंगले की सरीय काट कर अंदर से बंद लोहे के दरवाजे को खोल कर मकान में रखे अग्यात चोरों ने सोने चानी के आभूसर कपड़े वा 55,000 रुपए एवं अनिक कीमती सामार अपने साथ चुरा ले गए हालांगी पुलिस मामले की जांच कर रही है लेकिन थाना से सगर्जी शेत्र में कुछ दिन पूर्वत ध्यापक नगर के दो मकानों के बाद अग्यात चोरों ने हैवत्पुर रोड पर बड़े किराय के मकान में चोरी कर कहीं ना कहीं पुलिस गस्त पर प्रश्न चिने अंजाम देते रहेंगे फिरोजवास से समभाद दादस हजिन गैन पी रिपोर्ट एस्केच न्यूज क्या गटना हुई यहां पर चोरी हुई है कब आई रात हैं गड़े में कौन था कोई ना है पर खाली है आप कहां गई थी तो लगवा कितने क्या सावान के रहे हुआ है करें पालर आता एक जंगी रहती चारंगी रहती पचाश पर जार रुपी आती और कपड़े लगवास पला टाद सारे घर आपको कैसे पता चाला चोरी उई है उसभेरे पता चली जिए दुकान कुनते हैं, तो उनने देखा, जब अजय कोई है, जब शोरी हो गई काया है, कि बार कोई है में, तो इनको आता न तो लूर देखे, कि बढ़ उसने देखे, कि यहां कोई है, न चूरी हो गई उसके, तो बेड़र सब खुले ड़र है, सब सा मान बल रहे गई, पुलिस आई, अब आगी